नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रकासर हिंधी यूटूब चैनल इस वीडियो में जानकारी लेने वाली हैं, प्रधामत्री आवास यूजना की ग्रामिन लिश्ट जारी की गई है और इस ग्रामिन लिष्ट में जिन लोगों का भी नाम है उन लोगों को अब अपना पका मकान बनाने के लिए सरकार एक लाग बीस जार रुपे देने वाली है परधामतरी आवास यूजना में यदि आपसे पहले आपने कभी भी अपलाई किया था यदि आपने फोरम भरा था तो अब परधामतरी आवास यूजना की ग्रामिन लिष्ट जारी कीगी है इस grammar list में आपका नाम है या नहीं है, किस परकार से आप चेक कर सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो में आपको पूरी जानकरी दी जा रही है, तो आप अपना नाम किस परकार से देख सकते हैं, उसकी पूरी जानकरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है, इसलिए वीडियो को इसमें यहां पर आपको जैसे ही आप इस लिस्ट को देखेंगे तो वहां पर आपको इस परकार से लिस्ट देखने को मिलेगी तो यहां पर serial number है registration ट्रेसन नमबर हैं, कंडिडिट का नाम, पिता का नाम और जैंडर और कैटिगरी यानि कि आप आसानी से अपने गाउं की लिस्ट देख सकते हैं कि आपके गाउं में इस लिस्ट के माध्यम से कितनी लोगों को आवास के लिए पैसे मिलने वाले हैं। यूटूब चनल पर एक वीडियो उपलब्द है, उस वीडियो को आप देखें और देखकर के जानकरी लें और जानकरी लेकर के इस योजना का फायदा आवास से उटाएं और फोरम भरें। परदांदरी आवास यूजना की अंतिम सुची दोजार चोबिस के लिए जारी कर दी गई है, पी-एम आवास यूजना की फाइनल सुची जारी होई है, जिसके अंदरा आप अपना नाम कैसे देख सकते हैं, उसकी पूरी प्रोसेस में आपको इस वीडियो में बताने वाल परदांदरी आवास यूजना के अंदर कर भारत सरकार दोजार दोजार चोबिस के लिए लाभारती सुची जारी जा चुकी है, अगर आपने भी अपना पका मकान बनाने के उद्देशे से भारत सरकार दोजार चलाई जारी परदांदरी आवास यूजना के लिए पहले आ आदिकारिक वेबसाइट पर नागरिगों की लावारती सूची जारी की है तो यदि आपने अब से पहले फोरम बरा था तो सूची जारी की गी है इस सूची में आपका नाम है या नहीं है इसको आसाने से आप एक आदिकारिक वेबसाइट सरकार के ओर से लॉंच की गी है इस परदामत्री आवास यूजना की तहट देश के गरीब और बेगर लोगों को घर बनाने के लिए सरकार आर्थिक साहिता परदान करती हैं और इस रासी की मदद से गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले जो नागरिक हैं वो खुद का घर बनाने में सक्सम हो पाते हैं तो सरकार सभी लोगों को जो लोग गरीब हैं जिनके पास रहने के लिए पक्का मकान नहीं है उनको परदामत्री आवास यूजना की मादम से सरकार आर्थिक साहिता दे करके उनको पक्का मकान बनाने के लिए सक्सम करती है परदामत्री आवास यूजना दोरा भारत के बेगर और गरीब नागरिव को आवास देने का कारी सरकार के दोरा लगातार किया जा रहा है PM आवास योजना के दो रूप देखने को मिलते हैं पहला है PM आवास ग्रामीन योजना और दूसरी है PM आवास अर्बंजो की सहरी चेतर के लिए है तो परदामतरी आवास यूजना को दो भागू के अंदर डिवाइड किया गया है ग्रामिन छेतर और सहरी छेतर यदि आप ग्रामिन छेतर में रहते हैं तो ग्रामिन छेतर के लिए यहाँ पर एक लिष्ट जारी करती जा चुकी है तो सेरों में रहने वाले जो लोग है उनका नाम आवास की सेरी लावारती सूची में जारी किया जाता है और इसके अलावा ग्रामिन अंचल में रहने वाले लोगों का नाम ग्रामिन सूची में जारी किया जाता है तो ये ग्रामिन सूची जारी आपर कर दी गई है अगर आप ग्रामिन छेतर में रहने वाले नागरिक हैं तो आप प्रधामतरी आवास योजना की ग्रामिन सूची में आप अपना नाम कैसे देख सकते हैं उसकी पूरी जानकरी आपको इस वीडियो में बताए गई है ताकि आसानी से आप अपने गाउं की लिष्ट देख सकें और उस लिष्ट में आपका नाम है या नहीं है उसकी पूरी जानकरी आप ले सकें फ्रदामतरी आवास योजना घुरामइन सूची देखने की प्रक्रिया किस प्रकार से आप अपना नाम चेक कर सकते हैं अगर आपकी पास रजिस्टरेस्न नमबर नहीं है तो आप किसी किस गाउ में रहते हैं तो आप निमलिकित परक्रियाओं की बली बाती पालांग करके परदामतरी आवास योजना की जुगरामे लिष्ट है उसमें आप अपना नाम चेक कर सकते हैं यदि अपसे पहले आपने परदामतरी आवास योजना के लिए फोरम बरा था और आपकी पास रिजिस्ट्रेशन नमबर नहीं है तो भी आप अपना नाम चेक कर सकते हैं कि इस लिष्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है तो किस परकार से आप अपना नाम देख सकते हैं उसकी पूरी जानकरी अब आपको यहां पर मिलने वाली है इसलिए किसी भी परकार से वीडियो की स्कीप ना करें सबसे पहले आपको PM आवास यूजनक की आदिकारिक वेबसाइट है PMAYG.NIC.IN इस आपको वेबसाइट के उपर आपको जानना होगा जैसे आपकी सामने एक दूसरा पेज बुपन होगा उस पेज में आपको drop down menu यानी नीचे नीचे आपकोई down менu मिलेगा उसके अदर आपको रिपोर्ट नाम गएक विकल्प मिलेगा आपको इस रिपोर्ट नाम में विकल्प के उपर क्लिक करना हो गा जैसे आप रिपोर्ट विकल्प पर क्लिक करेंगे वैसे आपको एक नए पेज के उपर भेज दिया जाएगा नया पेज होगा इस परकार से आपको वहाँ पर दिखाई देगा इस पेज के उपर आपको सोशियल ओडियर्ट रिपोर्ट सेक्शन में मौझूद बेनिफेशरी डिटेल फॉर विरिफिकेशन के विकल्प के उपर आपको क्लिक करना होगा जैसे आप Social Audit Report पर जाएंगे वैसे ही आपको वहाँ पर एक Beneficiary Detail for Verification का विकल्प मिलेगा इसके उपर आपको क्लिक करना होगा जैसे आप इस विकल्प क्लिक करेंगे वैसे आपके सामने PM Awas MIS Report नामा के पेज ओपन हो जाएगा तो PM Awas MIS Report जो पेज ओपन होगा इस पेज में आपको इस पेज पर आपको राज्य का नाम सेलेक्ट करना होगा जले का नाम सेलेक्ट करना होगा ब्लोग का नाम सेलेक्ट करना होगा और उपने गाउं के नाम का सेलेक्ट करना होगा जैसे आप अपने राज्य को, जिले को, ब्लोग और गाउं को सेलेक्ट करेंगे वैसे ही सेक्षन में आपको परधामतरी आवाश योजना का फिर वहाँ पर आपको चुनाव करना है यहनि आप जैसे ही परधामतरी आवाश योजना पर क्लिक करेंगे उसके नीचे आपको capture code दिखाए देगा इस capture code के अंदर आप जैसे ही code दर्ज करेंगे और उसके पास में बने वे submit के option पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक list ओपन हो जाएगी list open होते ही ये list जो open होगी वो आपके गाउं की list होगी आपके गाउं की लावारती सूचे आपके सामने खुल जाएगी आप इस page पर देख सकते हैं कि आपके ग्राम में किसको आवास आवंटी थे किया गया है अभी क्या प्रोज से चल रही है ये भी आप जानकर ले पाएंगे और आप चाहे तो इस page की print भी ले सकते हैं तो यदि अपसे पहले आपने पका मकान बनाने के लिए परदामतरी आवास योजना में फोरम बरा है अपलाई की थी और आपके पास रजिस्ट्रेशन नमर नहीं है तो भी आसानी से आप इस ग्रामिल लिष्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं कि मेरा नाम इस लिष्ट में आया है या नहीं आया है तो परदामतरी आवास योजना की जो ग्रामिल लिष्ट जारी की गई है इसमें आप अपना नाम किस परकार से चेक कर सकते हैं उसकी पूरी जानकारी आपको यहां पर मैंने बताई है आप इन इस टेप्स के माद्यम से आसानी से आप अपने गाउं की आवास लिष्ट दे सकते हैं और उस लिष्ट में आपका नाम है या नहीं है उसकी भी आप जानकारी ले सकते हैं परकासर हिंदी यूटूब चल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन प्रेस कर आल पर क्लिक अवस्य करें किसी प्रकार की जो जानकारिया होती हैं वो मैं आप तक मुचाता रहता हूँ वीडियो को टेलिग्राम, वार्टसप, फेस्बुक की मादन से अने लोगों तक आप सेंड अवस्य करें ताकि सबी लोगों को परधामत्री आवास योजने की जो गरामें लिष्ट जारी कीगी है इसमें उनका नाम है या नहीं है उन सबी को जानकरी होनी चीए तो वीडियो को आप सेंड अवस्य करें धन्यवाद